हेलो एवरीवन, मैं पल्लवी एक बार फिर से आप सारे लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Aspirants Live पे। तो हम लोग रोज शाम सात बजे जो है प्रैक्टिस सेट दरोगा के लिए करते थे, लेकिन दो दिन से जो है लाइट का इशू था जिसकी वजह से ये क्लासेस नहीं आ रही थी। तो आज से जो है हम लोग इस क्लास को फिर से कंटिन्यू कर रहे हैं। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि डीआईजी जो है आपके श्री रंजीत कुमार मिश्रा जी ने जो है दो हज़ार दरोगा के पोस्ट को कंफर्म किया है। तो जिन लोगों को भी वर्दी चाहिए वो जो है अपना जी जान से लगा दें, क्योंकि इससे ज्यादा वैकेंसी जो है दरोगा में ना कभी आई है और ना कभी आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले सवाल से। देखते हैं हमारा जो पहला सवाल है वह क्या कह रहा है। तो हमारा पहला सवाल है कि खिलजी वंश के ठीक बाद दिल्ली पर किस वंश का शासक था? तुगलक वंश का, राजपूत वंश का, सैयद वंश का या फिर लोधी वंश का? तो खिलजी वंश के ठीक बाद जो है आपका किस वंश का शासन था? तुगलक वंश का। तो ऑप्शन ए क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। अब हम देखेंगे कि यह जो तुगलक वंश का शासनकाल था वह कब से कब तक था। तो तेरह सौ बीस से जो है आपका यह चौदह सौ तेरह तक जो है इसका शासन काल रहा। और अगर हम इसके संस्थापक की बात कर लें तो इसके जो संस्थापक थे वह गयासुद्दीन तुगलक थे। कौन थे? गयासुद्दीन तुगलक। अब देखते हैं अगले सवाल को। तो हमारा अगला सवाल है, अगर हम इसी में देख लें राजपूत वंश, कौन सा वंश है? राजपूत वंश। तो राजपूत प्रारंभिक मध्यकाल के थे। राजपूत काल जो है आपका छह सौ सैतालीस ईस्वी से बारह सौ ईस्वी तक था। कब से कब तक था? छह सौ सैतालीस से बारह सौ ईस्वी तक था। हर्ष की मृत्यु से लेकर बारहवीं शताब्दी तक जो है भारत का भाग्य ज्यादातर विभिन्न राजपूत राजवंशों के हाथों में था। सैयद वंश और लोधी वंश की अगर हम बात करें तो सैयद वंश की स्थापना खिज्र खान ने चौदह सौ चौदह ईस्वी में की थी। कब की थी? चौदह सौ चौदह ईस्वी में की थी। किसने की थी? तो खिज्र खान ने। किसने की थी? खिज्र खान ने। इस वंश का जो शासन है तब समाप्त हुआ जब अलाउद्दीन शाह शासक था। लोधी वंश की शुरुआत आपकी चौदह सौ इक्यावन ईस्वी से हुई थी। कब हुई थी? चौदह सौ इक्यावन ईस्वी से जो है आपकी लोधी वंश की शुरुआत हुई थी। लोधी वंश का संस्थापक बहलोल लोधी था। इसे बकलोल लोधी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बकलोल लोधी। याद करने में बहुत ही इजी होता है। सल्तनत काल लोधी राजवंश के साथ क्या हो गया था आपका? समाप्त हो गया था। लोधी राजवंश जो था सल्तनत काल का सबसे अंतिम राजवंश था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो निम्नलिखित व्यक्तियों में से किसने आर्य महिला समाज की स्थापना की थी? आर्य महिला समाज की स्थापना किसने की थी? आनंदीबाई जोशी ने, पंडिता रामाबाई ने, डॉक्टर एनी बेसेंट ने या फिर अवंतिकाबाई गोखले ने। ठीक है, तो किसने की थी? पंडिता रामाबाई ने की थी। तो ऑप्शन बी क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन दिल्ली के लोदी वंश का अंतिम शासक था? दिल्ली के लोदी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी, सिकंदर लोदी, बरबक शाह या फिर बहलोल लोदी। तो कौन था? इब्राहिम लोदी जो है आपका लोदी वंश का अंतिम शासक था। ठीक है, अगर हम बात करें तो ये जो 1526 में पानीपत की जो लड़ाई हुई थी आपकी, कौन सी लड़ाई? पानीपत की जो लड़ाई आपकी कब हुई थी? तो यह लड़ाई आपकी हुई थी 1526 में। 1526 में जो है आपकी यह लड़ाई बाबर द्वारा जो है पराजित होकर मारा गया था। कौन? तो इब्राहिम लोदी। कौन मारा गया था? तो मतलब यह बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच जो है यह लड़ाई हुई, जिसमें बाबर की जीत हुई और इब्राहिम लोदी की क्या हो गई? हार हो गई। ठीक है, अगर हम इसकी बात करें तो इसका जो मकबरा है आपका इब्राहिम लोदी का, वह हरियाणा में है। कहाँ है? हरियाणा में है। मकबरा जो है आपका इसका कहाँ है? हरियाणा में। ठीक है, फिर अगर हम बात करते हैं कि ये जो आपके लोदी वंश थे, तो लोदी वंश की जो स्थापना है वह किसने की थी? तो बहलोल लोदी ने की थी। किसने की थी? बहलोल लोदी जो है आपके, वह लोदी वंश की स्थापना किए थे। ठीक है, अंतिम राजवंश आपका दिल्ली सल्तनत का लोदी वंश था। और अगर हम देखें तो 1451 से 1526, कब से कब तक? 1451 से 1526, यह आपके लोदी वंश का शासनकाल था। क्या था? शासनकाल था। किसका? तो लोदी वंश का। अगर आपसे एग्जाम में पूछे कि लोदी वंश का शासनकाल कब से कब तक था, तो 1451 से 1526 तक जो है आपका यह लोदी वंश का शासनकाल था। सिकंदर लोदी जो है आपकी, वह बहलोल लोदी का पुत्र था। किसका पुत्र था? बहलोल लोदी का पुत्र आपका सिकंदर लोदी था। तो सिकंदर लोदी जो है आगरा की स्थापना की थी। किसकी स्थापना की थी? आगरा की स्थापना की थी। और कब की थी? तो 1504 में। कब की थी? 1504 में जो है सिकंदर लोदी जो है वह आगरा की स्थापना किया था।
ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। तो अगला सवाल है हमारा कि दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने जौनपुर शहर की स्थापना की थी? जौनपुर शहर की, ठीक है, बलबन ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने या फिर फिरोज तुगलक ने? तो किसने की थी? फिरोज शाह तुगलक ने, यानी एफएसटी ने, यानी ऑप्शन डी जो है आपका इसका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विजयनगर के सबसे प्रसिद्ध शासक कृष्णदेव राय किस वंश के थे? कृष्णदेव राय जो थे वह विजयनगर के सबसे प्रसिद्ध शासक थे, तो वह किस वंश के थे? मौर्य वंश के, तुलुव वंश के, संगम वंश के या फिर इनमें से कोई नहीं? तो किस वंश के थे वो? तुलुव वंश के, यानी ऑप्शन बी क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। कृष्णदेव राय जो थे आपके वह विजयनगर साम्राज्य यानी 1509 से 29 तक जो है तुलुवो वंश का शासक था। ठीक है, कौन? तो कृष्णदेव राय। उनके शासन में विस्तार और सुदृढ़ीकरण की विशेषता थी। किनके शासन काल में? कृष्णदेव राय के शासन काल में। उन्हें कुछ बेहतरीन मंदिरों के निर्माण और कई महत्वपूर्ण दक्षिण भारतीय मंदिरों में प्रभावशाली गोपुरम जोड़ने का श्रेय दिया जाता है। किन्हें? तो कृष्णदेव राय को। उन्होंने जो है आपका विजयनगर के पास अपनी मां के नाम पर नागलपुरम नामक एक उपनगरीय बस्ती की भी स्थापना की थी। किसके नाम पर? तो अपनी मां के नाम पे। उन्होंने तेलुगु में राज्य शिल्प पर एक रचना की जिसे अमुक्तमाल्यदा के नाम से जाना जाता है। तुलुव जो थे यह विजयनगर साम्राज्य पर शासन करने वाला तीसरा राजवंश था। विजयनगर साम्राज्य के सबसे प्रसिद्ध शासक कृष्णदेव राय इसी वंश के थे। सबसे प्रसिद्ध शासक अगर आपसे पूछ दे विजयनगर साम्राज्य के तो वह कौन थे? कृष्णदेव राय। किस वंश के थे? तो तुलुव वंश के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला सवाल है कि दक्षिण भारत के इस राजा, किस राजा ने 1741 में, कब? 1741 में कोलाचेल की लड़ाई में Dutch East Company India, Dutch East India Company को हराया था। किसको हराया था? डच ईस्ट इंडिया कंपनी को जो है हराया था। ठीक है, तो क्या है आपका ऑप्शन? ऑप्शन है आपका वीरपद कट्टा बोमन, राजा राजचोल, मातंडका वर्मा या फिर हैदर अली। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो गया क्या हो गया? ऑप्शन सी, यानी मातंडका वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से किसने अशोक के संरक्षण में पाटलिपुत्र में आयोजित तीसरी बौद्ध परिषद की अध्यक्षता की थी? किसकी? तीसरी बौद्ध परिषद की जो है अध्यक्षता की थी? महाकश्यप, मोगलीपुत्र टिस्सा या फिर वसुमित्र या फिर ऋषभ देव। तो किसने की थी? मोगलीपुत्र ने। तो ऑप्शन बी क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गौतम बुद्ध के प्रिय घोड़ा का नाम क्या था? ठीक है, प्रताप, चेतक, कंथक या फिर बेलस। तो गौतम बुद्ध के जो प्रिय घोड़ा का जो नाम था वह आपका कंथक था। क्या था? कंथक, यानी ऑप्शन सी आपका क्या हो गया इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम क्या था? राहुल, अशोक, सिद्धार्थ या फिर गौतम। तो गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम जो था वह राहुल था। क्या था? राहुल था। तो ऑप्शन ए क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि महात्मा बुद्ध को किस वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था? सागौन का वृक्ष, बरगद का वृक्ष, नीम का वृक्ष या फिर बोधि वृक्ष। तो महात्मा बुद्ध को जो है बोधि वृक्ष के नीचे जो है ज्ञान प्राप्त हुआ था, यानी ऑप्शन डी जो है आपका क्या हो गया इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ था वह कौन था? ठीक है, वल्लभी, कांची, नालंदा या फिर तक्षशिला। तो कौन सा था वह आपका? नालंदा। ऑप्शन सी जो है आपका इसका राइट आंसर हो गया। अगर ये पूछा जाए कि नालंदा विश्वविद्यालय का विध्वंस किसने किया था तो बख्तियार खिलजी ने। किसने किया था? बख्तियार खिलजी ने। नेक्स्ट सवाल है आपका कि किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा गया है? ऐसे कौन से गुप्तकालीन शासक हैं जिन्हें क्या कहा गया है? कविराज कहा गया है। चंद्रगुप्त द्वितीय को, श्रीगुप्त को, समुद्रगुप्त को या फिर स्कंदगुप्त को। तो समुद्रगुप्त को जो है आपको कविराज कहा गया है, यानी क्या हो गया? ऑप्शन सी हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है कि भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग था, भारतीय संस्कृति का जो स्वर्ण युग था वह क्या था? मौर्य काल, राजपूत काल, चोल काल या फिर गुप्त काल। ठीक है, तो गुप्त काल जो है आपका वह स्वर्ण युग था, गोल्डन एज जिसे कहते हैं, वह कौन सा काल था? तो गुप्त काल था। तो ऑप्शन डी आपका इसका राइट आंसर हो गया। अजंता चित्रकारी का विषय वस्तु निम्नलिखित में से किससे संबंध है? ठीक है, संबंधित है जैन धर्म से, बौद्ध धर्म से, वैष्णव मत से या फिर शैव मत से। तो किससे संबंधित है यह? बौद्ध धर्म से, यानी ऑप्शन बी जो है आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि एरन अभिलेख का संबंध किस शासक से है? एरन अभिलेख का जो संबंध है वह किस शासक से है? ठीक है, ब्रह्मगुप्त से, चंद्रगुप्त प्रथम से, भानुगुप्त से, चंद्रगुप्त द्वितीय से। तो किससे है एरन अभिलेख का संबंध? भानुगुप्त से। ऑप्शन सी क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि फाहियान कहाँ का निवासी था? भूटान का, अमेरिका का, चीन का या फिर बर्मा का? तो फाहियान जो था आपका वह चीन का निवासी था। कहाँ का निवासी था? चीन का निवासी था। तो ऑप्शन सी जो है आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सेतुबंध का रचनाकार प्रवर सेन द्वितीय किस वंश का शासक था? शक का, कण्व का, वाकाटक का या फिर सातवाहन का? तो किसका था? वाकाटक का। ऑप्शन सी क्या हो गया आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त प्रथम, हर्षवर्धन या फिर अशोक? तो फाहियान जो था आपका चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में जो है भारत आया था। तो क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर? ऑप्शन ए जो है आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि तमिल का गौरव ग्रंथ जीवक चिंतामणि किससे संबंधित है? जैन से, बौद्ध से, हिंदू से या फिर ईसाई से? तो तमिल का जो गौरव ग्रंथ है जीवक चिंतामणि वह जो है आपका जैन से संबंधित है। किससे संबंधित है? जैन से। तो ऑप्शन ए क्या हो गया इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, धार्मिक कविताओं का संकलन कुरल किस भाषा में है? ग्रीक में, तमिल में, तेलुगु में या फिर पाली में? तो धार्मिक कविताओं का जो ये संकलन कुरल है वह आपका किसमें है? तमिल में। किसमें है? तमिल में। तो ऑप्शन बी क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।